Hello friends, welcome back to Saral Bhasha channel. अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिए, मोटापा एक ऐसी चीज़ है जो हमारे लिए बहुत ही नेगेटिव है। जो लोग मोटे हैं या ओबेसिटी से ग्रस्त हैं, आप देखेंगे कि डायबिटीज़ का, हाई ब्लड प्रेशर का और लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स का हो, के होने की आशंका इन लोगों में ज़्यादा रहती है। फ्रेंड्स, आजकल हम लोग रहते हैं फास्ट फूड जनरेशन में और काफ़ी सारी चीज़ें खाते हैं, तला भुना खाते हैं या फिर फास्ट फूड, मैदे से बनी चीज़ें खाते हैं और इससे हमारा वेट बढ़ता जाता है। और बहुत सारे लोग हैं जो चाहते हैं कि उनका वेट कंट्रोल में आ जाए, क्योंकि वो जहाँ भी जाते हैं लोग वो हंसी का पात्र बन जाते हैं अगर बहुत ज़्यादा मोटे हैं तो। और हेल्थ वाइज भी उनको बहुत प्रॉब्लम होती है। वो कहीं पर जैसे वाटर पार्क वगैरह में जाते हैं, मैं मेल्स की बात कर रहा हूँ, तो वो शर्ट भी नहीं उतार सकते अपनी, या सी शोर पे भी शर्ट नहीं उतार पाते हैं। महिलाओं को भी यही प्रॉब्लम है। तो एक मोटे इंसान की व्यथा एक मोटा इंसान ही समझ सकता है फ्रेंड्स। लेकिन हम आज आपसे कुछ बात करेंगे, आपको हम बताएंगे कि किस तरीके से आप मोटापे से निजात पा सकते हैं। वो भी ज़्यादा कुछ करना नहीं है। देखिए, वॉकिंग करते हैं आप, अच्छी बात है, और एक्सरसाइज करते हैं, लेकिन सबसे बड़ा फैक्टर जो है वो ये है कि खाने में आप कितना परहेज रखते हैं। क्या खाना है ये तो आपको सब बता देंगे, लेकिन किन चीज़ों से परहेज़ करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। कुछ चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, कुछ खाद्य सामग्री, कुछ फूड आइटम्स जो अगर आप वेट कंट्रोल करना चाहते हैं, अगर आप सीरियस हैं तो इन चीज़ों को बिल्कुल ना खाएं। तो ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहिएगा। सबसे पहली बात है फ्रेंड्स, नूडल्स। नूडल्स में क्या है कि ख़राब वाला कार्बोहाइड्रेट प्रचुर मात्रा में है, फैट्स भी हैं, ख़राब वाला फैट, और मैं डेफिनेशंस में नहीं जाता हूँ कि अनसैचुरेटेड सैचुरेटेड वो छोड़ दीजिए, मुद्दे की बात करते हैं कि ख़राब वाला फैट और ख़राब वाला कार्बोहाइड्रेट उसमें बहुत होता है और फाइबर उसमें है ही नहीं बिल्कुल भी। तो मोटापे को घटाने के लिए फाइबर की ज़रूरत है और कार-, कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स हमें कंट्रोल करने हैं। रात के वक्त अगर डिनर में आप नूडल्स खाएंगे तो डेफिनेटली आपका वेट बढ़ना है, बढ़ना ही बढ़ना है। तो अगर नूडल्स खाना ही है, बहुत क्रेविंग हो रही है आपको खाने की, तो दोपहर में खाएं, सुबह खाएं, संध्या काल से पहले खाएं, लेकिन सोने से तीन घंटे पहले कभी भी नूडल्स का सेवन नहीं करें। नूडल्स, मंचूरियन, स्प्रिंग रोल, ये सब न खाएं। इसको खाने से आपका वेट बढ़ेगा ही बढ़ेगा, ठीक है। दूसरी बात जो ध्यान रखनी है वो ये है कि तला भुना भोजन न करें। आपको अपने आप पे कंट्रोल रखना पड़ेगा कि मैं, मेरा एक उद्देश्य है कि मैं अपना वेट कंट्रोल करना चाहता हूँ और मैं अच्छा दिखना चाहता हूँ और मैं अपनी हेल्थ अच्छी करना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि मेरी लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स का अटैक मुझ पे ना हो। तो आपको तला भुने खाने से, खाने को अवॉइड करना है। जैसे समोसा है, कचौरी है और चना भटूरा है, ये सब खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं, लेकिन इन्हें अवॉइड करना पड़ेगा। कभी-कभी आप वीक में पंद्रह दिन में एक चीट डे रखो, और वो भी बता रहा हूँ फ्रेंड्स कि दोपहर के समय रखो। दोपहर के समय बाहर जाके समोसे कचौरी, उस दिन आप कुछ भी खाओ, लेकिन पंद्रह दिन में एक ही दिन रखो चीट डे, और बाकी दिन आप सीरियसली तला और भुना भोजन बिल्कुल ना करें, इसको अवॉइड कर दीजिए। बहुत सारे लोग क्या है कि रात को खाना खाने के बाद उनको सोडा पीने की आदत होती है। तो फ्रेंड्स, सोडा हमको बिल्कुल नहीं पीना चाहिए। सोडा में क्या है कि प्योर शुगर है अंदर, एक्चुअली वो मीठा लगता नहीं है पर उसमें शुगर कंटेंट बहुत हाई रहता है। कोई भी सोडा वाली ड्रिंक है, जैसे आप समझो कि को-, कोक है, थम्सअप है या नॉर्मल सोडा भी है, बहुत सारे लोगों को ऐसी हैबिट है कि वेस्टर्न इंडिया में अगर देखें, मुंबई है, महाराष्ट्र है, गुजरात में, यहाँ पे लोगों की, स्पेशली गुजरात में लोगों की ऐसी हैबिट है कि रात के भोजन के बाद वो बाहर जाते हैं और सोडा ज़रूर पीते हैं। सोडा में बहुत शुगर है, आपका वेट एकदम से बढ़ा देगा, तो सोडा अवॉइड करना है। उसकी जगह अगर आपको दूसरा ऑप्शन चाहिए तो जल जीरा के पाउच भी आते हैं, जल जीरा आप पी लो घर पे, डाइजेशन अच्छा हो जाएगा। नींबू पानी ले लो, शक्कर मत डालो उसमें, थोड़ा तो सैक्रिफाइस करना ही पड़ेगा आपको, है ना फ्रेंड्स।
तो इन्हीं बातों का आपको ध्यान रखना है और ये याद रखना है कि सुबह का जो भोजन है वो हमेशा आप राजा की तरह करें और मतलब जो भी ब्रेकफास्ट है काफ़ी सारा खा सकते हैं आप, और उसके बाद जो लंच आता है थोड़ा कम कर दीजिए और रात का भोजन एकदम फ़कीर जैसा करें, बहुत ही कम खाएं। सोने से तीन घंटे पहले किसी हालत में आपको भोजन कर लेना ज़रूरी है, अगर नहीं करेंगे तो प्रॉब्लम हो सकती है। एक्सरसाइज करिए, योगा करिए और वेट कंट्रोल के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है डाइट। ये जो मैंने चीज़ें बताई हैं, नूडल्स है, तला गला जो आप खा रहे हैं वो, और साथ में सोडा, इनको बिल्कुल भी आपको हाथ ही नहीं लगाना है, ठीक है। और ये प्लान छः महीने तक रखना है, तो आप देखेंगे कि धीरे-धीरे आपका वेट कंट्रोल में आता जाएगा। जो भी क्वांटिटी आप खा रहे हैं, एक जापान की बहुत फेमस सेइंग है, एक कहावत है जापान की। जापान के लोग क्या कहते हैं कि आप जितना भी खाना ले रहे हैं, जितनी आपकी इच्छा खाने की है, उससे आधा ही खाओ, और जितना आपकी वॉकिंग करने की इच्छा है उससे डबल वॉकिंग करके आओ, और जितना आपकी मुस्कुराने की इच्छा है उससे चार गुना मुस्कुराओ। तो मोटापे से घबराओ मत फ्रेंड्स, आप खाना कम खाओ, ज़्यादा वॉकिंग करो और ज़्यादा मुस्कुराओ, टेंशन मत लो। ऐसा मत सोचो कि कब वेट कम होगा, धीरे धीरे वेट कम हो जाएगा, लेकिन आपको डाइट रखना है, डाइट प्लान पे बिल्कुल स्ट्रिक्ट रहना है। ओके फ्रेंड्स, अगर मेरा वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलता हूँ किसी और दिन किसी और उपचार के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।